टूथपेस्ट है। अब मार्केट के अंदर जाओगे तो हजारों ब्रांड्स हैं और अलग अलग ब्रांड अपनी अपनी तरीके से कोई भी चीज बनाती है और हर एक दाम के हिसाब से वो प्रोडक्ट आपको मिलती है, यानी कि आपको सस्ते से लेके महंगा टूथपेस्ट भी मार्केट में मिलता है। तो हम अगर अपने safe shop के टूथपेस्ट की बात करें तो वही टूथपेस्ट क्यों? जब हम किसी के साथ डेमो के लिए बैठेंगे, बात करेंगे, तो मैं ये आपको बताना चाहूंगा कि आप उनसे ये कहिए कि सर जब हम टूथपेस्ट को यूज करते हैं तो उसका पर्पस हमारा क्या होता है। टूथपेस्ट का यूज करने का हमारा पर्पस होता है कि हमारे दांत और मसूड़े दोनों जो है वो तंदुरुस्त रहे, मजबूत रहे और चमकीले रहे, साफ रहे, है ना। ये पर्पस होता है। और इस पर्पस को सॉल्व करने के लिए हम करते क्या है, हम टूथपेस्ट को ब्रश के ऊपर लेते हैं या काफी बार हम उंगली पे भी लेते हैं और उसको मुंह के अंदर दांतों के आसपास में उसको घिसते हैं, ताकि जो भी दांतों में फंसा है या मसूड़ों पे चिपक गया है, दांतों पे चिपक गया है, वो सारी चीजें निकल जाए। लेकिन कुदरती ईश्वर ने हमें हमारे जन्म के साथ हमारे दांतों के ऊपर एक परख लगा के दी है। इस बात को मैं कुछ ऐसी तरीके से समझाता हूं कि जैसे कि आप नई गाड़ी लेके, यानी शोरूम से जैसे निकालते हो, तो निकालने से पहले शोरूम वाला भी आपको कहेगा कि सर आप जैसे ही गाड़ी बाहर लेके जाओगे, धूल मिट्टी कीचड़ ये सब इसके ऊपर जाएगा, है ना। और जब धूप निकलेगी, जब पानी गिरेगा, लंबे समय तक ये रहेगा, तो आपके जो कलर है गाड़ी का वो डेंट हो जाएगा, उसके ऊपर कुछ ना कुछ दाग लग जाएंगे। तो हमारे पास ना एक कोटिंग होता है सर, अगर आप कहो तो हम उसके ऊपर कोटिंग लगा के देंगे ताकि आपकी गाड़ी का जो चमक है, जो कलर है, वो सालों साल ऐसे ही बना रहेगा। और हम खुश हो जाते हैं और हमारी गाड़ी को हम एक कोटिंग करवा देते हैं। दोस्तों मैं बताना चाहूंगा कि ऊपर वाले ने हमारे दांतों को एक बढ़िया कोटिंग ऑलरेडी दे के रखी है। हमारे जन्म के साथ हमारे दांतों के साथ ये कोटिंग आती है जिसे एनेमल का नाम दिया गया है। अब ये जो कुदरती कोटिंग होती है दांतों की, वो जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं वो धीरे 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 घिसती जाती है और उम्र के हिसाब से ये प्रोसेस होती है। तो जब अगर हम 75-80 के आसपास होते हैं तब ये थोड़ा बहुत कम होना शुरू हो गया होता है। और यही वजह होती है कि जब हम उम्र में बड़े हो जाते हैं और कुछ ठंडी चीजों को या कुछ ज्यादा गर्म चीजों को खाते हैं तो दांतों में एकदम से सुन्न होना या दर्द होना शुरू हो जाता है।
क्योंकि एनेमल कम हो गया है। एनेमल का काम होता है जो भी गर्म चीज, खट्टी चीज या कोई ऐसी चीज एकदम जो ठंडी या गर्म है उसको हमारी सेंसेस के साथ एकदम डायरेक्ट कांटेक्ट में ना आने देके और जो चबाने की प्रोसेस है उसको कंटिन्यू कर सकते हैं। तो ये प्रोसेस के हिसाब से एनिमल काम करता है। अब ये उम्र के हिसाब से कम हो रहा है तो सही बात है, लेकिन आपने देखा होगा कि करीबन करीबन 35 से लेके 55 के आसपास की उम्र में काफी लोग ये कंप्लेन करते हैं कि नहीं नहीं मैं ना बहुत गर्म नहीं खा सकूंगा, नहीं नहीं मुझे बहुत ठंडा नहीं चलेगा, अरे मेरे तो दांत बहुत दुखते हैं, है ना। ये कंप्लेन आने की वजह क्या है? हम तो अच्छे से अच्छा टूथपेस्ट यूज करते हैं, बढ़िया खाना खाते हैं, केयर करते हैं। तो दोस्तों, जिस चीज को लेके हम दांतों को घिसते हैं वो चीज जो है उसे चेक करने की जरूरत है। तो वो चेक करने के लिए आप कोई भी अखबार ले लो, न्यूज़पेपर, और उसके अंदर जो मोटे फॉन्ट होते हैं, जो टेक्स्ट होती है जो मोटी होती है, उसके ऊपर आप एक उंगली में अपना टूथपेस्ट लो और दूसरी उंगली में कोई भी ब्रांड का टूथपेस्ट लो और उसे हल्के से घिसने की शुरुआत करो। तो आपको पता चलेगा कि जब आप उसको घिसते हो तो वो खुरदुरा होने वाला है, उसका कलर जाने वाला है। जबकि आप हमारा टूथपेस्ट लेके उसके ऊपर हल्के से घिसोगे तो खुरदुरा नहीं होगा, क्योंकि जो माइक्रो पार्टिकल्स टूथपेस्ट के अंदर होते हैं वो अगर स्क्वायर यानी कि चौरस रहेंगे तो उसके कोने रहेंगे, और वो कोने जो होते हैं जब हम घिसते हैं तो हमारे एनिमल के साथ घिसते हैं और हमारे एनिमल को तोड़ के निकाल देते हैं। जबकि safeshop का जो टूथपेस्ट है उसका जो माइक्रो पार्टिकल्स हैं वो ओवल शेप यानी कि गोल या अंडे के शेप जैसा है, जहां पे कोई कोना नहीं है, और वो घिसता है तो कोना नहीं है यानी कि उसका कोई एंगल नहीं है, तो ये उसको चीरता नहीं है, तोड़ता नहीं है और एनिमल को मजबूत रखता है। ये एक बहुत ही अहम वजह है कि हमें अपना टूथपेस्ट क्यों यूज करना चाहिए और ऐसा क्यों है, क्यों ये माइक्रो पार्टिकल्स ऐसे बने हैं। तो उसका दूसरा रीजन ये है कि इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स डाले गए हैं, जो चीजों को डाल के इसको बनाया गया है, वो सारी की सारी कुदरती चीजें हैं। आप उसके ऊपर जो लिस्ट लिखा है कि इसके अंदर क्या क्या डाला गया है वो उसको पढ़ के सुनाओ। देखो सर, इसके अंदर इतनी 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 चीजें डाली गई, और यही वजह है कि ये टूथपेस्ट जो है उसका जो टेस्ट है, जो स्वाद भी आता है, वो नेचुरल है। और इसके बाद जब हम उसको घिसते हैं तो आपके दांतों को ये नुकसान नहीं करता है।
काफी आपने टूथपेस्ट ऐसे देखे होंगे जहां पे ऊपर ही लिखा होगा कि वो चमकीले बनाएगा दांतों को, या एक कहते हैं ना कि भाई ताजगी भरा एक एहसास होगा। और काफी लोग उसी एहसास को लेके आपको बोलेंगे कि सर आपकी टूथपेस्ट पे ना वो मजा नहीं है, हम जो दूसरी टूथपेस्ट लाते हैं जिससे हमको एकदम मुंह एकदम फ्रेश फ्रेश फील होता है, या फिर ताजगी के पार्टिकल्स उसके अंदर डाले हुए होते हैं। फिर वो बताएंगे देखो सर इसके अंदर दिखता है ना छोटे छोटे व्हाइट व्हाइट डॉट्स है बाहर की टूथपेस्ट में, और आपकी टूथपेस्ट में नहीं है। तो आपको उसको बताना है कि सर बिल्कुल आपने बताया, अच्छी बात करी, तो ये जो व्हाइट पार्टिकल्स है जिससे आपके मुंह में ताजगी वाली फीलिंग आती है, फ्लेवर आती है, वो है क्या? क्या ये जानने की कोशिश की है? तो ये मेंथॉल हो सकता है। मेंथॉल एक ऐसी चीज है जो एक केमिकल है जो आपके शरीर को नुकसान पहुंचा सकता है। तो हमें ऐसी मेंथॉल वाली चीज रोज सुबह उठ के हमारे शरीर में, हमारे मुंह में तो जरूर भी नहीं डालनी चाहिए। तो ये जो टूथपेस्ट है इसी वजह से हमको नुकसान करती है, और जबकि हमारी safeshop की टूथपेस्ट है वो हमको नेचुरल इंग्रेडिएंट्स की वजह से हमारे मसूड़ों को, हमारे दांतों को एक अच्छा मजबूत और स्ट्रांग बनाती है। ऐसी बात करके जब हम आगे बढ़ते हैं तो हम ये भी कह सकते हैं कि सर सब सारी बातें ठीक है, लेकिन आप बताओ कि जब हम सालों पहले दातुन से ब्रश किया करते थे, जब टूथपेस्ट की इजाद नहीं हुई थी, तब जो लोग हमारे दादा थे, परदादा थे, उनके दांत अगर वो 80-90 के भी हो जाते थे तो भी गिरते नहीं थे। और आज क्यों ऐसा हो रहा है कि 50-55 पे लोगों के दांत गिरने शुरू हो गए हैं? तो जरूर कहीं ना कहीं जो बाहर की ब्रांड्स हैं उसके अंदर जो टूथपेस्ट है वो जो कमिटमेंट देते हैं उसमें उतना दम नहीं है कि आपके दांतों को मजबूत बनाएगा, चमकीले बनाएगा, जो भी वो बोल रहे हैं उसमें वो दम नहीं है। जबकि ये जो टूथपेस्ट है उसमें नेचुरल इंग्रेडिएंट्स हैं, उसको यूज करके देखिए सर, आपको जरूर रिजल्ट मिलेगा। तो ये थी हमारी बात टूथपेस्ट के बारे में। चलिए दूसरे एक प्रोडक्ट के बारे में बात करते हैं। दूसरा प्रोडक्ट हम लेते हैं चाय पत्ती। चाय पत्ती जब आप मार्केट में किसी भी एक्स ब्रांड की चाय पत्ती लेने जाओगे तो उसके ऊपर अलग अलग कैटेगरी लिखी होती है। तो चाय पत्ती के ऊपर हो सकता है लिखा होगा डस्ट, या उसके ऊपर लिखा होगा दाना, है ना। तो ये दोनों अलग अलग कैटेगरीज हैं। तो वो कैटेगरीज को कैसे डिफाइन करते हैं और हमारी safeshop की चाय कैसे अलग है।
अब चाय पत्ती का मतलब तो ये सीधा सीधा है कि ये तो नेचुरल जो पौधे चाय के उगते हैं उसकी पत्तियां हैं। अब उसके अंदर क्या क्वालिटी हो सकती है, उसके अंदर हम कैसे दाम डिसाइड कर सकते हैं? ये तो कुदरती चीज है भाई जो बाहर मिलती है और वही सीधी सीधी आप दे रहे हो। तो आप एक चाय पत्ती के मान लो 100 रुपए ले रहे हो, दूसरी के 200, तीसरी के 500, तीसरी के 1000 भी ले सकते हो। ऐसा कैसे हो सकता है? तो मैं आपको बताना चाहूंगा सर कि ये जो चाय पत्ती होती है वो कौन सी जमीन के ऊपर ये चाय उगाई गई है, कौन से एटमॉस्फेयर में उगाई गई है, और ये चाय पत्ती की जो कैटेगरी मैंने बताई वो तीनों चीजों को लेके उसके दाम डिसाइड होते हैं। और यही वजह है कि अलग अलग ब्रांड्स अपने अलग अलग दामों में चाय पत्ती बेचती है। आप अगर किसी एक ब्रांड की भी बात करो, मान लो हम कोई एक नाम लेते हैं समझने के लिए कि ताजमहल या ब्रू, कोई भी चाय पत्ती आप एक ही ब्रांड की ले लोगे तो एक ही ब्रांड में अलग अलग रेट की चाय पत्ती मिलेगी आपको। वो भी बेचते होंगे स्टैंडर्ड, प्रीमियम और कुछ और, या गोल्ड या ऐसा कुछ भी करके। तो एक ही कंपनी की चाय पत्ती अलग अलग दाम में भी बिक रही है, तो जरूर कुछ ना कुछ उसमें डिफरेंस होगा। तो अब हम ये समझेंगे कि ये चाय पत्ती में डिफरेंस बनता कैसे है। तो जैसे कि हम जानते हैं कि आसाम के आसपास का इलाका है जहां पे ये चाय पत्ती बहुत अच्छे से उगती है, ये एटमॉस्फेयर मिलता है उसको, लेकिन उसमें भी कौन सी जमीन पर किस तरीके से ये उगती है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। जब उग जाती है फिर उसको जो तोड़ के, यानी कि पिकिंग प्रोसेस है, ये पत्ती को निकाल के लेने की जो प्रोसेस है उसमें भी अलग तरीके होते हैं। अगर आप काट के निकाल रहे हो, हाथ से निकाल रहे हो, तो वो दोनों भी, आप मशीन डाल के निकाल रहे हो क्योंकि प्रोडक्शन ज्यादा चाहिए। तो जब मशीन से किसी भी चीज को काटते हैं तो उसकी जो नेचुरल एलिमेंट्स होते हैं वो आगे पीछे हो जाते हैं, लेकिन हाथ से चूटते हैं अगर, तो वहां पे नेचुरल एलिमेंट जो है वो बने रहते हैं। तो ये भी एक प्रोसेस में फर्क रहता है। तो आप भी समझ सकोगे कि अगर मान लो पूरे खेत के अंदर जितनी भी चाय पत्ती है उसको मुझे मशीन से काट के निकालना है, तो सुबह से शाम में मैं काम कंप्लीट कर दूंगा, मेरा प्रोडक्शन हाई हो जाएगा, तो मेरी कॉस्टिंग कम हो जाएगी, तो मुझे ये सस्ती गिरेगी। लेकिन अगर मुझे हैंड पिक करना है, यानी कि मुझे स्पेशल उसके मजदूर रखने हैं जो सारे सुबह से शाम खेतों में काम करेंगे, एक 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 वो पत्तियां हैं उसको चूटेंगे और पीछे बकेट में डालते जाएंगे, तो ऐसा सुबह से शाम करेंगे तो भी पूरा खेत कंप्लीट नहीं होगा, यानी इसमें दिन लग जाएंगे, हफ्ते लग जाएंगे।
तो ये जो प्रोसेस है वो थोड़ी महंगी हो सकती है। लेकिन ऐसा करने से होता क्या है? तो दोस्तों, चाय पत्ती हमें ताजगी तो देती ही है, लेकिन चाय पीने के और भी बहुत सारे गुण हैं, क्योंकि ये एक एंटीऑक्सीडेंट प्रोवाइड करता है चाय पत्ती। इसको भी एक अलग एग्जांपल से मैं समझाना चाहूंगा। मान लो हमने एक सेब लिया, एप्पल, उसको काटा और ऐसे ही हमने टेबल पर छोड़ दिया। एक आध घंटे के बाद वो अगर आप फिर से सेब हाथ में लोगे कटा हुआ, तो आप देखोगे कि जब काट के रखा था तब वो एकदम क्लीन और बढ़िया था, लेकिन आधे एक घंटे के अंदर अंदर वो धीरे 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 काला होना शुरू हो जाता है। इसका रीजन ये है कि जो हवा के अंदर ऑक्सीजन जो है वो उसकी सतह पर टच करता है तो उसमें प्रोसेस होती है, और इसी की वजह से सेब जो है धीरे धीरे काला हो जाता है। यही चीज किसी भी सजीव के साथ होती है, यानी कि हमारे बॉडी के साथ भी ये होता है। और यही वजह है कि हम धीरे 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 जैसे हम ग्रो करते हैं, हम बड़े होते हैं, और साथ में हमें ऑक्सीडाइजेशन जो हो रहा है उसकी वजह से हमें अपना बुढ़ापा भी जल्दी से आता हुआ दिखता है। तो उसको, इस प्रोसेस को स्लो करने के लिए हम कुछ ऐसी चीजों को अपने शरीर में डालते हैं, खाते हैं, ताकि हमारी जो ये ऑक्सीडाइजेशन प्रोसेस है वो कम हो जाए। तो हम चाय पत्ती के जरिए जब हम चाय पीते हैं तो हमारे शरीर के अंदर जो ऑक्सीडाइजेशन प्रोसेस है वो स्लो हो जाती है, यानी कि हम जल्दी बूढ़े नहीं होते। अब अगर हम मशीन से काटी हुई चाय से ये पीना शुरू करेंगे और हाथ से निकाली हुई चाय पत्ती से पिएंगे तो जरूर उसमें फर्क होता है। अब मान लो दोनों तरीके की चाय पत्ती तो आ गई, बकेट में आ गई, अब जा रही है फैक्ट्री में, तो वहां पे क्या होगा, पत्तियों को सुखाया जाएगा, सुखाने के बाद वो छोटी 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 होनी शुरू हो जाएगी। अब सूख गई, अब उसमें क्या डिफरेंस आएगा? तो जैसे आपने देखा कि कैटेगरी अलग अलग लिखी है, डस्ट लिखा है या दाना लिखा है, तो उसके लिए ये होगा कि जितनी भी ये सूखी हुई चाय पत्तियां हैं उसको एक बड़े से छलने के ऊपर डाली जाती है और एक प्रोसेस, एक कन्वेयर बेल्ट के ऊपर चलती हुई ये पत्तियां आगे बढ़ती है और ये जो बेल्ट होता है वो वाइब्रेट होता है, है ना, छलना होता है वो वाइब्रेट होता है। तो जब वाइब्रेट होता है तो जब बड़ी बड़ी ये पत्तियां रहती है जो सही मायने में अच्छी क्वालिटी है वो ऊपर रह जाती है और जो छोटी है वो उसके नीचे गिर जाती है। जैसे ही नीचे गिरती है वहां पे एक और छलना होता है, जो छोटी गिरी है उससे भी अगर कोई छोटी है तो उसको उससे भी नीचे गिरा देती है, वहां पे एक तीसरा छलना होता है। जो लास्ट कैटेगरी होती है उसके नीचे अगर कुछ गिरता है तो आप समझ सकते हो तो वो कचरा है, धूल मिट्टी है या डस्ट है, ऐसा कुछ भी है जो शायद हमको ये काम में आता नहीं है। उसके लिए कंपनीज क्या करती हैं, या तो नीचे वो एक पंखा चला देती है, फैन, ताकि जितनी भी ये मिट्टी या उसकी जो परत या ऐसा कुछ भी रहता है वो उड़ के एक तरफ होना शुरू हो जाती है। अब कंपनीज तो व्यापार करने बैठी है, तो वो क्या करेगी, बोले ये भी वेस्ट नहीं होना चाहिए, तो वो प्रीमियम क्वालिटी में सबसे ऊपर वाली जो बड़ी मोटी चाय पत्ती थी उसको एकदम प्रीमियम गोल्ड ऐसा कुछ भी नाम देके महंगे से महंगे दाम में उसको बेचेगी। फिर उसके बाद कुछ और एक नाम देके जो मीडियम थी उसको बेचेगी, फिर एक स्टैंडर्ड नाम देके जो तीसरी सबसे छोटी वाली थी उसको बेचेगी, और जो फिर कचरा बचा है उसको डस्ट के नाम पे भी आपको बेच देगी। यानी कि एक भी चीज उसकी वेस्ट नहीं जाएगी और पूरे के पूरे जितना भी प्रोडक्शन हुआ है उसका वो मुनाफा कमा लेगी। अब हम देखते हैं कि हमारी safe shop की चाय पत्ती क्या है। जैसे मैंने इस प्रेजेंटेशन की शुरुआत में बताया कि आपको सबसे पहले तो यूज करना है खुद को। तो उस वक्त अगर आपके पास चाय पत्ती पड़ी है, हाथ में है, या फिर आप साथ में लेके गए हो, तो आप उसमें से आपके जो भी प्रोस्पेक्ट है उसको बोलो कि सर हाथ आगे बढ़ाओ, हाथों के अंदर उनको बोलो कि ये देखो सर चाय पत्ती। तो आप जैसे ही safe shop की चाय पत्ती उनके हाथों में गिराओगे ना, मोटे मोटे दाने उनके हाथों में गिरना शुरू हो जाएंगे चाय पत्ती के। वो देखते ही उसकी आंखें यानी खुली की खुली रह जाएगी, बोलेगा हाँ यार ये तो एकदम बढ़िया क्वालिटी है। फिर अब उसको ये बताओ सर ठीक है ना, अभी हाथ में ये 30-40 दाने गिरे हैं, अब बोलना सर इसको हम जैसे खैनी खाते हैं ना ऐसे उसको मसलो, जैसे खैनी खाते हैं चाय पत्ती को मसलो। अब मसल दिया, बोले ठीक है, बोले अब कुछ ना करो, आप सूंघने की कोशिश करो। जैसे ही आप उसको नजदीक लेके जाओगे उसकी जो फ्लेवर है, जो एरोमा है, जो चाय की जो खुशबू है वो आनी शुरू हो जाएगी और वो तुरंत बोलेगा यार क्या बात है, बहुत बढ़िया। अभी तो पी नहीं है चाय, लेकिन वो सूंघने से उसका जो फ्लेवर है कितनी कड़क होगी वो हमको पता चलता है। अब बताओ सर, अगर मार्केट के अंदर जो लकड़ी होती है, लकड़ी उसका जो बारीक पाउडर होता है उसको अगर मैं काला रंग करके आपको इसके अंदर मिक्स करके अगर बेच देता हूं और फिर आप उसको अगर ऐसे मसलोगे तो क्या लकड़ी के पाउडर से ऐसी खुशबू आएगी?
नहीं आएगी। लेकिन अगर वो सही मायने में रियल चाय पत्ती है तो जरूर खुशबू आती है। यानी कि सर ये जो चाय पत्ती है वो बिल्कुल भी कोई मिक्सिंग वाली या भेड़ सेल वाली या ऐसी कोई भी डुप्लीकेट वाली नहीं है, प्योर है, सबसे बड़ी पत्ती है और अच्छी क्वालिटी है। अभी भी और कुछ जानना चाहते हो तो बोले हाँ, तो चलो एक काम करो सर, एक कांच का ग्लास लेके आओ। कांच के ग्लास में आप पानी भरो। अब पानी दिख रहा है साफ, अब उसके अंदर ये जो हाथ में मसली हुई चाय पत्ती थी बोले उसके अंदर डाल दो। अब डालने के बाद बोलो कि सर हम 2 मिनट बातें करेंगे और देखो ये क्या प्रोसेस हो रही है इसके अंदर। हम ना उबाल रहे हैं, ना गर्म, ना कुछ, ना कुछ नहीं कर रहे, ना हिला रहे हैं। जैसे ही आप उसको देखोगे धीरे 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 पूरी चाय पत्ती जो है उसके अंदर कलर छोड़ना शुरू करेगी। जो चाय का नेचुरल एलिमेंट है, चाय पत्ती का नेचुरल एलिमेंट जो अपना कलर देना, अपनी खुशबू देना, वो अंदर होना शुरू हो जाएगा। और आप देख के बता सको सर देखो कितना बढ़िया कलर आ रहा है चाय का। अगर आपके पास कोई ऐसी चाय पत्ती है जो सस्ते दामों में मिल रही है, आप उसे ऐसा बढ़िया डार्क कलर लाने के लिए, मान लो आपने 3 कप चाय बनानी है तो 3 बड़े बड़े चम्मच डाल के आपको चाय पत्ती अंदर डाल के ये चाय उबाल के फिर उसका कलर आएगा। जबकि ये जो चाय पत्ती है आप एक आधा चम्मच डाल दो और 3 कप चाय के अंदर बढ़िया कलर टेस्ट सब आ जाएगा। तो बताओ अगर आपके पास safe shop की 1 किलो चाय है और बाहर की मार्केट की 1 किलो चाय है, सबसे पहले महीने में खत्म कौन सी होगी? क्योंकि आप 3 कप के लिए 3 चम्मच डाल रहे हो और यहाँ पे 3 कप के लिए आधा या 1 चम्मच डाल रहे हो, तो बाहर की जो ब्रांड्स हैं वो 1 महीने के अंदर खत्म हो जाएगी, जबकि safe shop की जो ब्रांड है वो हो सकता है आपको 2 या 3 महीने चलेगी। यानी कि ये बाहर की ब्रांड आपको 3 महीने में 3 बार खरीदनी पड़ती है, जबकि ये जो ब्रांड है वो आप महीने में 2 महीने में एक ही बार खरीदते हो। तो बताओ सस्ती है या महंगी? तो हमने क्वालिटी की बात कर ली, हमने सारी बात कर ली और हमने ये भी बता दिया कि ये सस्ती है या महंगी। तो इस तरीके से आप चाय पत्ती के बारे में भी बात कर सकते हो। बिल्कुल ऐसी ही बात हम करते हैं चावल के बारे में, बासमती राइस। अब बासमती राइस मार्केट के अंदर अच्छे से अच्छी ब्रांड मिलती है, है ना, जो सालों से जिसका नाम है, ऐसी अच्छे से अच्छी ब्रांड मिलती है। और वो ब्रांड की अगर आप टीवी की एडवर्टीजमेंट देखोगे तो वो एडवर्टीजमेंट के अंदर भी ये सारी ब्रांड्स बहुत सारी बातें कहती है जिसको हमें समझना चाहिए।
जैसे कि एडवर्टीजमेंट में ये बताया जाता है, जैसे कि कोई एक व्यक्ति हाथ में चावल का दाना लेगा, फिर ऐसे ऐसे एक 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 करके दाना गिराएगा, फिर एक दाना बॉईल किया हुआ जो राइस है, यानी कि पका हुआ जो चावल है, उसके एक चम्मच दिखाई जाएगी, उसमें इतना मोटा इतना लंबा हुआ एक चावल का दाना दिखाया जाएगा, यानी कि पकने के बाद कितना मोटा होता है, है ना। फिर ये भी बताया जाएगा कि स्पेशली एज किया हुआ चावल। अब एज किया हुआ का मतलब क्या है, तो आपको ये भी समझना पड़ेगा <clears throat> कि जब हम चावल की बात करते हैं तो आप अपनी दादी को या मम्मी को याद करोगे तो वो कहती होगी कि जो नए चावल होते हैं, है ना, इसी साल के बने हुए नए चावल होते हैं, बासमती राइस, उसकी जगह पे पुराने चावल जो होते हैं वो अच्छे होते हैं। यानी एक साल पुराने, 2 साल पुराने जो चावल होते हैं वो अगर हम इस साल खाते हैं तो वो अच्छे होते हैं जो बासमती राइस होते हैं। तो ये जो चावल होते हैं उसको एज किया जाता है, यानी कि उसको खेतों से लाके प्रोसेस करके साफ करके थैलों में बोरे में भर के उसको स्टोर किया जाता है, उसकी उम्र बढ़ाई जाती है और फिर उसको मार्केट में बेचने के लिए दिया जाता है। तो बताओ सर, कोई प्रोडक्शन किया, आपके पास रखा और फिर उसको लेट किया और फिर आपको दिया, तो इस पे भी टाइम लगता है। और इसीलिए एकदम व्हाइट की जगह पे ये जो चावल होते हैं वो थोड़े से येलोइश होते हैं। और जब आप चावल का दाना हाथ में लोगे तो मान लो आपने हाथ डाला चावल की बोरी में और हाथ में लिया और फिर आपने थोड़ा सा मसलने की कोशिश करी, अगर वो टूटना शुरू हो जाता है, मतलब कि जब ये पकेगा तो ये चूर चूर हो जाएगा, आप बनाने जाओगे बिरयानी बन जाएगी खिचड़ी। लेकिन अगर आप ये safeshop का आप चावल आप हाथ में लोगे, आप दाना टेस्ट चेक करोगे, दाने की साइज चेक करोगे, तो पकने से पहले ही आपको ये बड़ा दिखेगा। और जब आप इसको पकाते हो तो चावल के दाने की जब पकने के बाद खुशबू आती है, उसके ऊपर से भी इसका दाम होता है। हम कहते हैं ना कि अभी 4 घरों के तक उसकी खुशबू जाती है और पता चलता है कि आपके घर पे बिरयानी बनी है। तो ये जो खुशबू है, एरोमा है, ये उसकी खासियत होती है और उसके ऊपर से उसका दाम तय होता है। तो मैं तो यही कहूंगा सर कि चलो अच्छी बात है, चावल के बारे में हम बात तो कर लेंगे जितनी मर्जी, लेकिन एक काम करो, एक कटोरी लेके आओ, मैं आपको ये चावल ही दे के जा रहा हूँ। आज शाम बढ़िया आप चावल पकाओ, खाओ, और फिर कल आप बोलोगे कि कुछ भी हो जाए मार्केट की कोई बात ही नहीं है, safeshop का चावल जो है वो बेस्ट है। तो सेल्फ एक्सपीरियंस जब तक नहीं होगा तब तक उनको कुछ पता नहीं चलेगा।
बिल्कुल ऐसा ही शानदार हमारा एक प्रोडक्ट है, वो है कफ सिरप। अभी आप देखो कि सीजन है, वायरल फीवर हो रहा है, लोगों को सर्दी खांसी जुकाम हो रहा है, और आने वाले टाइम में हम सर्दियों का मौसम भी आने वाला है, तो अप्रैल तक ये सर्दियों का मौसम चलता है। तो इस प्रोडक्ट की डिमांड तो मैं मोटा मोटी कहूँ तो पूरे साल भर में रहती है। और कफ सिरप जो हमें कंपनी ने प्रोवाइड किया है, सही मायने में मैं बताऊं, माइंड ब्लोइंग प्रोडक्ट है, वंडरफुल प्रोडक्ट है। अब जब हम इसकी बात करते हैं तो मैं कफ सिरप के बारे में ज्यादा बोलने से सबसे पहले तो मैं यही करता हूं कि सर एक काम करो, एक मैं साथ में कफ सिरप भी रखता हूं और जो डिस्पोजेबल स्पून होती है, चम्मच होती है प्लास्टिक वाली, वो भी रखता हूं। मैं प्रोस्पेक्ट को ही बोलता हूं सर एक चम्मच लो, सर ये टेस्ट करो, और बराबर एकदम हिला के शेक करके मैं बोतल देता हूं। बोलता हूं सर आप अपने हिसाब से जितना भी टेस्ट करना चाहते हो टेस्ट करो। वो जैसे ही थोड़ा सा डरते डरते, यानी दवाई है ये सोच के ज्यादा नहीं लेगा, थोड़ा सा लेगा और टेस्ट करेगा। 2 सेकंड के अंदर, सिर्फ 2 सेकंड के अंदर जैसे ही वो यहां से लिक्विड गले के पास जाएगा, टच करेगा ना, उसकी आंखों के सामने, उसके चेहरे के सामने देखते रहना, आपको कुछ बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो तुरंत बोलेगा बढ़िया है, हाँ फील हो रहा है, है ना, टेस्ट अच्छा है। फिर हम बोतल ले लेंगे तो बोलेंगे नहीं नहीं रुको ना थोड़ा और अच्छा है। तो दूसरी बार भी खुद अपने आप अच्छे से चम्मच भर के पीने की कोशिश करेगा। वही हमारी जीत है, वही प्रोडक्ट की क्वालिटी है, वही प्रोडक्ट का पावर है। मैं ये बताना चाहूंगा कि जब आपके पास वो बॉक्स रहेगा कफ सिरप का, तो उसके ऊपर इंग्रेडिएंट्स लिखे हुए हैं। अगर आप उसको ये बताओगे कि सर आपके नॉलेज में अगर मैं लाऊं तो ये जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं जो कंपनी ने इसके ऊपर लिख के दिए हैं, ये अगर मार्केट में ऐसे भी लेने जाओ तो भी कितने महंगे मिलेंगे। और उन सबको आप क्रश करो, अंदर डालो, ये लिक्विड बनाओ, फिर ये बोतल में डालो, बताओ कितनी महंगी हो जाएगी। अब कफ सिरप तो ऐसी चीज है जो हर एक मार्केट में हर एक कंपनी की मिल जाएगी, एलोपैथी की मिल जाएगी, आयुर्वेद मिल जाएगी, नेचुरोपैथी मिल जाएगी, सब होगा। बताओ मार्केट में अगर हम जाएंगे किसी भी एक मेडिकल स्टोर में जो आपकी पसंद का हो, वहां पे जाके चलो हम एक कफ सिरप लेके आते हैं, तो 100 ml की एक बोतल करीबन कितने रुपए की आएगी? तो अगर मैं आपसे भी पूछूंगा तो आप भी कहोगे कि हाँ सर करीबन 80-90 रुपए की आएगी। अगर 200 ml की लेनी है तो डबल हो जाएगा, करीबन करीबन 160, 170, 150 ऐसा कुछ भी दाम हो जाएगा।
अब ये मार्केट की प्रोडक्ट है जो एमआरपी से बिकती है, आपको कोई कमीशन नहीं, आपको कुछ भी नहीं मिलता है। अब ये प्रोडक्ट, ऐसी ही कोई प्रोडक्ट अगर नेटवर्क में है तो जैसा कि लोगों का एक ख्याल होता है ना, नेटवर्क में तो सब कुछ महंगा होता है, ये बहुत महंगी प्रोडक्ट बेचते हैं। तो बताओ सर, ये जो 200 ml की बोतल मार्केट के किसी भी मेडिकल स्टोर से जो 150-200 रुपए में मिल रही है, safeshop में कितने की होगी? जरूर महंगी होगी, हो सकता है डबल या ट्रिपल, <clears throat> 400-500 रुपए की एक बोतल होगी, है ना। सर ये 200 ml की बोतल है और ये बोतल अगर आप safeshop से लेते हो तो आपको करीबन करीबन 135 रुपए की एक गिरती है। तो बताओ सस्ती है या महंगी? तो ये आप बता के आपको ये बताना है कि सर इतनी सारे इंग्रेडिएंट्स, नेचुरल एलिमेंट्स, आपको जो फील हो रहा है गले में वो ये सारा एहसास अगर 135 रुपए में मिल रहा है तो एक तो आपको सबसे बढ़िया बेस्ट प्रोडक्ट सबसे कम दामों में मिल रहा है। लेकिन अगर मैं ये कहूं कि यही बोतल अगर आपके पास से रोज लोग आते हैं, लेके जाते हैं और आपका बिजनेस शुरू हो जाता है और आने वाले टाइम पे ये बोतल आपको बिल्कुल फ्री हो रही है और इसके साथ इतनी बड़ी बिजनेस अपॉर्चुनिटी जुड़ी है, तो आपको तो ये जरूर लेनी चाहिए। तो इस तरीके से आप कफ सिरप की भी बात कर सकते हो। फिर एक अच्छा प्रोडक्ट है हमारे पास, वो है फेस वॉश। स्पेशली अगर हम बात करें तो charcoal face wash. Charcoal face wash वो भी मैं बैग में रखता हूँ। और जैसे कि मैंने बताया कफ सिरप, तो वो भी हम एक पैक बॉटल रखते हैं, क्योंकि हमारा एक्सपीरियंस है कि जब भी हम किसी को ये टेस्ट करवाते हैं तो ज्यादातर लोग ये कहते हैं कि एक काम करो ना, एक पैक बॉटल पड़ी है क्या, तो दे दो ना। तो उसी वक्त वो सामने एक बॉटल ले भी लेता है, कैश पेमेंट भी कर देता है। आप जैसे रिलेशन है वो हिसाब से आप उसको दे सकते हो। काफी बार आप उसके ऊपर 20 रुपए, 30 रुपए, 50 रुपए ऊपर रखना भी चाहते हो तो भी रख सकते हो, क्योंकि एमआरपी और हमारा एसएसपी दोनों में गैप अच्छा है, उसमें आप इनकम भी कर सकते हो। हो सकता है कि आपका आने जाने का पेट्रोल का जो खर्चा है वो भी आपका निकल जाए। और रोज अगर आपकी ऐसी 2 या 3 बोतल जा रही है तो महीने के 30-40 बीवी का तो आपका रीसेलिंग हो रहा है। क्योंकि 2 बोतल जा रही है तो एक बिजनेस वॉल्यूम है, अगर महीने की 2-2 बोतल जा रही है यानी एवरी डे, तो 30 बिजनेस वॉल्यूम का आपका रीसेलिंग भी हो जाता है। तो ये भी एक बढ़िया प्रोडक्ट है। फिर जैसे ही मैं बात कर रहा था आपसे कि कैसे हमें चारकोल फेस वॉश को प्रमोट करना है, तो चारकोल फेस वॉश को प्रमोट करने के लिए भी ज्यादातर फीमेल्स यानी लेडीज होती है जो फेस वॉश वगैरह यूज करती है। लेकिन हम जेंट्स लोग जो होते हैं ना, वो तो फिर सुबह एक बार नहाए थे जब मुंह धोया था, फिर रात को भी अगर घर जाएंगे तब जाके मुंह धोएंगे, तब तक तो शायद मुंह पे पानी का छींटा मार दिया तो बहुत है, वरना तो कभी हम उसको कुछ नहीं करते, यानी याद भी नहीं आता कि मुंह को धोना चाहिए।
तो जब आप जेंट्स के सामने बैठे हो और किसी के घर पे बैठे हो, तो इसका जब मैं डेमो करता हूँ, बात करता हूँ, तो मैं हस्बैंड को ये बोलता हूँ कि सर एक काम करो, मैडम तो काफी बार अपना जो भी फेस वॉश है वो यूज करते होंगे, आप एक काम करो, इस फेस वॉश को यूज करके आओ। तो उसको मैं एक छोटे से बोलते हैं ना दाल का दाना, उतने छोटा सा इतना उसके हाथ में देता हूँ और बोलता हूँ कि सर ये देखो एकदम हार्ड है, लिक्विड नहीं है, ये पूरा यानी गाढ़ा है, इसको दबा के निकालना पड़ता है। अब ये निकला इतना सा, आप लो, जाओ 2-4 बूंद पानी की डालो, बराबर मसलो और फिर आप पूरे चेहरे पे आप अच्छे से इसको लगाओ। जैसे जैसे आप प्रोसेस करोगे, एकदम से धो मत देना, आपको खाली मन में 60 तक गिनना है, यानी कि 1 मिनट तक आपको अच्छे से मुंह को धोना है। जैसे ही आप ये करना शुरू करोगे, आपको चेहरे पे ठंडक महसूस होनी शुरू हो जाएगी, है ना। शायद आपको ये लगेगा कि कुछ जल रहा है, लेकिन ये जल नहीं रहा है। आपकी चेहरे पे जितने भी बाहर के केमिकल्स, धूल मिट्टी, पोल्यूशन जो भी है, वो हटने की प्रोसेस हो रही है। तो आप जैसे ही 1 मिनट के बाद पानी से उसको धोगे, आपको ऐसा लगेगा कि बर्फ आपने बढ़िया आपके चेहरे पे लगाई है, इतना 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 ठंडा आपको महसूस होगा। फिर आपको टॉवेल लेना है और घिसना नहीं है, टॉवेल को भी ऐसे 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 रख के आपको पूरा चेहरा पोंछ देना है, घिसना नहीं है। और फिर आप जैसे बाहर आओगे तो आप खुद बोलोगे कि ये चारकोल फेस वॉश कैसा है। अब ये भाई साहब तो गए वॉशरूम में, अब मैडम जब बैठी है तो आप जाएगा जब आप बोल सकते हो कि एक मिनट रुको सर, मैडम उनका चेहरा देख लो, यानी कैसा दिख रहा है अभी। और फिर जब वो मुंह धो के वापस आएगा तब आप उनको, मैडम को ही बोल सकते हो कि चेहरा देखो कितना फर्क है। जैसे ही वो चेहरा देखेंगे, मैं आपको गारंटी के साथ बताता हूं, उनकी मैडम जो ये बोलेगी कि सर बाकी सब छोड़ दो, ये आप छोड़ के ही जाना मुझे, मेरे को ये तो एक चाहिए ही चाहिए। अब आपको ये बताना है कि अगर ये जो चेहरा आपका इतना खिला खिला लग रहा है, फ्रेश और ताजगी वाला लग रहा है, ऐसा अगर हमको इस चारकोल फेस वॉश की नहीं है और फिर भी चाहिए तो क्या करना पड़ेगा? तो बोले कि ब्यूटी पार्लर जाना पड़ेगा। अगर हम पार्लर जा रहे हैं तो वहां पे कितना खर्चा होगा इतना बढ़िया चेहरा बनाने के लिए? तो मैडम ही बोलेगी कि सर अगर हमको फेशियल करवाना है, स्क्रबिंग करवाना है, मसाज करवाना है, तब जाके ये इतना होता है, करीबन करीबन 1000 रुपए के आसपास होता है। कोई छोटा गांव रहेगा तो बोलेंगे 500 रुपए के आसपास, और छोटा रहेगा तो बोलेंगे 200 रुपए के आसपास। मैं तो बोलता हूँ 100 रुपए भी लग रहे हैं, एक बार के मसाज के जैसा होता नहीं है इतना सस्ता कहीं पे भी, लेकिन मान लो 100 रुपए भी हो रहे हैं एक बार मसाज या फेशियल करवाने के, तो अगर आपको पूरे महीने ऐसा चमकीला ताजगी भरा चेहरा चाहिए तो आपको रोज 100 रुपए देने पड़ेंगे, यानी कि महीने के करीबन 3000 रुपए हुए। जबकि ये जो पूरी ट्यूब है आपको कम से कम 3 महीना चलेगी, क्योंकि जो मैंने जितनी क्वांटिटी आपको दी थी वो बहुत ही कम क्वांटिटी थी और आपका चेहरा खिला खिला हो गया। अगर ये पूरी ट्यूब 100 ml की है, आप अगर इसको यूज करना शुरू करोगे कम से कम 3 महीना चलेगी। मैं बताऊं आपका चेहरा जो है वो 2 से 3 रुपए के अंदर अंदर इतना खिला खिला हो सकता है, वो जो कतई ही कोई भी पार्लर के सामने ये पार्लर इसको टक्कर नहीं दे सकता है। इतना शानदार, इतना बढ़िया चारकोल फेस वॉश। और उसके अलावा अगर आपको चाहिए तो हल्दी और नीम की जो क्वालिटीज है, ऐसा वाला फेस वॉश भी हमारे पास रहता है। ये बात करके आप प्रोडक्ट को प्रमोट कर सकते हो। सो इसी के।